नमस्कार, स्वागत है आपका GS EasyTech के एक और नए ट्यूटोरियल वीडियो में। मैं हूं गोपाल शर्मा और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप Tally में परेशान हो चुके हैं काम करते हुए, उसके कलर से, उसके स्ट्रेंथ से आपको काफ़ी तकलीफ हो रही है, कुछ ऐसे सेटिंग्स दिए हुए हैं Tally में जिनके द्वारा आप अपने स्क्रीन को कुछ ऐसा कस्टमाइज कर सकते हैं जिससे आपके आंखों पे कम दबाव पड़ेगा। साथ ही आपको कानों को भी जो वो टिक टिक की आवाज़ से परेशानी होती है उसे भी कंट्रोल कर सकते हैं और भी ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें। वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए ट्यूटोरियल पे वापस आते हैं। तो हमने Tally Prime को ओपन कर लिया और बात कर रहे हैं थ्री ऐसे हिडन सीक्रेट्स के बारे में जो बहुत कम लोग जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हेल्प पे क्लिक करेंगे, यहाँ आपको सेटिंग्स मिलेगा, सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और जाएंगे डिस्प्ले में। डिस्प्ले में नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा कलर एंड साउंड का। कलर एंड साउंड के अंदर आपको इनेबल कलर का एक ऑप्शन मिलता है। अगर आप इसे ऑफ कर देते हैं, इसे मैं डबल क्लिक करता हूँ, ये ऑफ हो गया और इसके बाद मैं एस्केप करके इस स्क्रीन से बाहर आ जाता हूँ। तो अब आप देखेंगे कि आपका जो Tally है वो पूरी तरह से ब्लैक एंड वाइट हो गया है। और इसका बेनिफिट क्या होगा? इसका बेनिफिट ये होगा कि अब आपके आंखों पे ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ेगा। आप अगर Tally पे घंटों घंटों काम करते रहते हैं और उससे आपके आंखों में जलन हो जाती है, आपके आंखों में थकान आ जाती है, तो वो नहीं होगा, क्योंकि ब्लैक एंड वाइट होने से लाइट कम प्रोड्यूस करता है, आंखों को नुकसान कम होता है। ये तो हो गया पहला एक कमाल का चीज़। दूसरा जो है इससे भी कमाल का चीज़ है। चलिए वापस चलते हैं हेल्प में, फिर हम गए सेटिंग्स में और सेटिंग्स में जा रहे हैं डिस्प्ले में, और डिस्प्ले में आपको दूसरा जो ऑप्शन मिलेगा वो मिलेगा डिस्प्ले मोड में ब्राइट। इस पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे जब आप डबल क्लिक करेंगे तो ये सॉफ्ट में बदल जाएगा। इसी तरह डबल क्लिक करेंगे तो ब्राइट हो जाएगा। अगर आप सॉफ्ट ले लेते हैं तो आंखों को और ज़्यादा राहत मिलने वाली है, क्योंकि आपका स्क्रीन और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा, सॉफ्ट लाइट हो जाएगा। अगर आप कलर भी इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे हम वापस चलते हैं सेटिंग्स में और ले लेते हैं डिस्प्ले के अंदर इनेबल कलर, तो भी सॉफ्ट लाइट होने के वजह से आंखों पे कम दबाव पड़ता है। ये दो सेटिंग आप अपने अनुसार कर लीजिए और कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और तीसरा तो इससे भी ज़बरदस्त है और वो है इनेबल साउंड। आपको याद होगा जब भी आप काम कर रहे होते हैं और कोई ऐसा मिस्टेक आ जाता है तो कुछ इस तरह का साउंड आपको सुनने को मिलता है। ये साउंड काफ़ी इरिटेट है, हालांकि कई जगहों पे यूज़फुल है जब आप रॉन्ग इनपुट करते हैं, लेकिन अब आप एक प्रो बन चुके हैं, आप Tally को बहुत अच्छे से चला सकते हैं और फिर भी ये साउंड सुनने को आता है तो बड़ा मतलब कानों पे दर्द होने लगता है। तो इस चीज़ को आप इजीली यहाँ से बंद कर सकते हैं। हेल्प में जाइए, सेटिंग्स में जाइए, डिस्प्ले में जाइए और यहाँ पे इनेबल साउंड को डबल क्लिक कर दीजिए, ये डिसेबल हो जाएगा, नो हो जाएगा और हो गई आपकी सारी मुसीबतों का समाधान। तीनों चीज़ आपने आसानी से सेट कर लिया। पहला, आपने कलर को अगर चाहा तो ब्लैक एंड वाइट कर दिया जिससे रोशनी कम पैदा हो। दूसरा, उसमें भी आपने सॉफ्ट लाइट थीम इनेबल कर लिया जिससे और आसानी हो गई। और तीसरा, आपने साउंड को भी बंद कर दिया। तो ये तीन ट्रिक आप अपने जगह पर आजमाएं, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही और यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।